Hello friend, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आज की वीडियो में आप लोग को वर्क वाली कुर्ती की कटिंग शेयर करूंगी। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, स्किप करके बिल्कुल भी मत देखिएगा। तो इसी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए, ये मेरी कुर्ती है, इसमें वर्क बना हुआ है, इसमें गला ऑलरेडी बना हुआ है, आगे का गला बना हुआ है और पीछे का गला बनाना है। तो यहाँ पे वीडियो को स्किप करके बिल्कुल मत देखिएगा। तो इसका मेजरमेंट देख लेते हैं। तो इसका मेजरमेंट है 40 इंच लंबाई है, सीना है 41 इंच, कमर है 38 इंच, हिप है 44 इंच, आगे का गला 7 इंच है, पीछे का गला 6 इंच है, स्लीव्स की लंबाई है 17 इंच, मोहरी है 9 इंच, आर्महोल की गोलाई है 8.5 इंच, दामन है 47 इंच, जो और नीचे का घेरा होता है वो है 47 इंच। तो इसी मेजरमेंट पे हम कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे ये देख लीजिए, इसमें वर्क बना हुआ है, आगे गला भी बना हुआ है। तो इसको हमको किस तरह से कटिंग करना है, तो यहाँ पर सबसे पहले इस तरह से हम मोड़ लेंगे। यहाँ पर इस तरह से गले को सेट करते हुए मोड़ लेना है, यहाँ से इस तरह से मिला लेना है। तो यहाँ पे इस तरह से सेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर अच्छे से बिछा लेना इस तरह से। तो यहाँ पे ये नीचे बॉर्डर बना हुआ है, इसको भी एक बराबर कर लेंगे इस तरह से। उसके बाद हम लंबाई का निशान लगाएंगे। तो लंबाई हमारा तैयार है 40 इंच। तो यहाँ पर कंधे से रखेंगे। उसके बाद यहाँ से हम हाफ इंच का मार्जिन लेके 40.5 इंच पे निशान लगाएंगे। यहाँ आधा इंच जो है ऊपर सिलाई के लिए लेंगे। तो यहाँ पे 40.5 इंच पे निशान लगाएंगे इस तरह से। तो यहाँ पे 40.5 पे निशान लगाए लंबाई का, लेकिन इसमें बना हुआ है बॉर्डर। तो यहाँ पर इसको हमको कम करना है। तो यहाँ से ये खोलेंगे बॉर्डर को, उसके बाद यहाँ से हम इसको एडजस्ट करेंगे, यहाँ से नापेंगे। उसके बाद यहाँ से हम इसको थोड़ा ऊपर चढ़ा के सिलाई लगाएंगे। तो इसका लेंथ हम 40 इंच पे तैयार करेंगे। तो यहाँ पे 40.5 पे निशान लगाए हैं। उसके बाद हम तो यहाँ पे लंबाई का निशान हो गया। उसके बाद यहाँ से इस तरह से 14 इंच पे कमर का निशान हो गया इस तरह से। और उसके बाद यहाँ से 20.5 इंच पे हिप का निशान हो गया। ये कमर का निशान हो गया, ये हिप का निशान हो गया। उसके बाद यहाँ से कंधे की लंबाई नहीं, तो कंधा हमारा 13 इंच पे है। तो यहाँ पे इस तरह से यहाँ पर हो गया 3 इंच। और उसके बाद यहाँ से लेंगे 3.5 इंच, तो ये आ जाएगा मेरा 13 इंच। इसमें हाफ इंच सिलाई है इसमें। तो यहाँ से रखेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा 6 इंच। और यहाँ से 3.5 इंच लेंगे। उसके बाद इस तरह से आर्म होल का निशान लगाएंगे। तो आर्म होल हम लेंगे 6.25 इंच पे। तो यहाँ से इस तरह से रखेंगे, तो यहाँ 6.25 इंच पे निशान लगाएंगे। इसको सीधी लाइन खींच देंगे इस तरह से।
उसके बाद यहाँ पर सीना का निशान लगाएंगे। तो सीना हमारा 41 इंच है, 41 का चौथाई हिस्सा 10.25 इंच, तो 10.25 इंच पे निशान लगाएंगे इस तरह से। और उसमें 2 इंच मार्जिन लेंगे, तो यहाँ पे हो गया ये मेरा 12.5 इंच। और उसके बाद कमर है 38 इंच, तो 38 का चौथाई हिस्सा 9.5 इंच। उसके बाद यहाँ पे 2 इंच मार्जिन। तो यहाँ पे हिप का निशान लगाएंगे। तो हिप हमारा है 44 इंच, 44 का चौथाई हिस्सा 11 इंच, तो 11 पे निशान लगाएंगे इस तरह से। और उसके बाद यहाँ से 1 इंच मार्जिन लेंगे। यहाँ पे ज़्यादा मार्जिन नहीं लिया जाता क्योंकि यहाँ से फोल्ड होता है, जो यहाँ से चौक खुलता है यहाँ से फोल्ड होता है, तो इसलिए यहाँ ज़्यादा मार्जिन नहीं लिया जाता। यहाँ एक इंच मार्जिन ज़्यादा होता है, तो यहाँ पे फोल्ड करने के लिए 1 इंच काफ़ी है। तो यहाँ पर इस तरह से यहाँ पे निशान लगा लिए हैं। उसके बाद यहाँ पर दामन का निशान लगाएंगे। दामन हमारा है 47 इंच, 47 का चौथाई हिस्सा 11.75 इंच, तो 11.75 इंच पे निशान लगाएंगे इस तरह से। यहाँ भी 1 इंच इस तरह से मार्जिन का निशान लगाएंगे। उसके बाद सभी निशान को इस तरह से बराबर कर लेंगे। इस तरह से निशान से निशान को मिला लेंगे। वीडियो पे लास्ट तक बने रहिएगा, तभी आपको समझ में आएगा स्टेप बाय स्टेप वर्क वाले कुर्ती की कटिंग कैसे होती है, तभी आप आसानी से अपने घर में कटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये निशान कंप्लीट हो गया है। उसके बाद आर्म होल पे निशान लगाएंगे। तो यहाँ से हम 1.5 इंच पे इस तरह से निशान लगाएंगे। उसके बाद इसको गोलाई कर देंगे इस तरह से। उसके बाद यहाँ से कंधे से ½ इंच इसको डाउन कर देंगे इस तरह से। तो यहाँ पे इसका निशान कंप्लीट हो गया है। तो ये हमारा 41 इंच सीना है, 38 इंच कमर है और 44 इंच हिप है, 47 इंच दामन है। तो यहाँ पे निशान कंप्लीट हो गया है। उसके बाद अब इसकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है। उसके बाद यहाँ पर हम कट लगाएंगे। यहाँ से जो फिटिंग करते हैं यहाँ से, और उसके बाद यहाँ कमर पे, यहाँ हिप पे, और उसके बाद यहाँ पर इस तरह से कैंची के नोक से इस तरह से करके पीछे का भी निशान, यहाँ पर ये देखिए कितने आसानी से निशान पीछे का भी लग जाता है। इस तरह से निशान लगा लिया जाता है। तो सिलाई करने में कोई परेशानी नहीं होती है, कोई दिक्कत नहीं आती है। तो यहाँ पे फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है, बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे ये कपड़ा है बैक पार्ट के लिए, तो इस तरह से बराबर से फोल्ड कर लेना है। उसके बाद इसी के ऊपर फ्रंट पार्ट इस तरह से रख लेना है। तो यहाँ पे लंबाई थी 40 इंच, इस तरह से 40 इंच लंबाई है। उसके बाद 40.5, हाफ इंच मार्जिन लेकर 40.5 इंच पे निशान लगाएंगे। फ्रंट पे बॉर्डर है इसलिए उसको हमको खोलना पड़ेगा, खोल के उसके बाद उसकी लंबाई जो है कम करना है। तो यहाँ से इस तरह से निशान लगा देंगे। उसके बाद यहाँ से 1 इंच नीचे की तरफ निशान लगाएंगे, जो नीचे से फोल्ड होता है। और उसके बाद यहाँ पर इस तरह से फ्रंट पार्ट को रख देंगे इसके ऊपर। यहाँ पे इस तरह से सेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से इस तरह से निशान लगा लेना है। तो फ्रंट में हम अभी गहराई, आर्महोल की गहराई नहीं किए हैं, तो यहाँ से इस तरह से बैक का 1.5 इंच पे लिए थे और फ्रंट का 1 इंच पे इस तरह से निशान लगाएंगे गोलाई का। तो पहले हम कटिंग बैक पार्ट से करेंगे। तो यहाँ से हम इसको सेम रख के कटिंग कर लेंगे। यहाँ पे बैक पार्ट फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है। अभी हम यहाँ पे फ्रंट पार्ट का आर्म होल की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे आर्म होल की कटिंग कर लिए हैं। उसके बाद हम यहाँ पर बैक पार्ट में गले की कटिंग करेंगे। तो यहाँ से गले की चौड़ाई हम इस तरह से 3 इंच पे रखेंगे और ये है 3.5 इंच पे। उसके बाद इसकी चौड़ाई 3 इंच पे रखे हैं, लंबाई 6.5 इंच पे रखेंगे इस तरह से। यहाँ से भी 3 इंच पे चौड़ाई रखेंगे, नीचे से भी चौड़ाई 3 इंच पे रखेंगे। उसके बाद इस तरह से इसको निशान मिला देंगे। उसके बाद इसमें इसे इस तरह से गोलाई देंगे। अब इसकी कटिंग कर देंगे। बैक पार्ट फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई। अब स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर ये स्लीव्स का कपड़ा ले लिए हैं, ये जो कुर्ती का कपड़ा बचा है इतना। तो यहाँ पर इस तरह से कपड़े को 2 फोल्ड किए हैं। उसके बाद यहाँ से इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे 1 2 3 और 4 इस तरह से 2 फोल्ड करेंगे तो ये हमारा डबल हो जाएगा। तो उसके बाद इसको इस तरह से करेंगे। यहाँ आगे इस तरह से 1 इंच पे निशान लगाएंगे। नीचे का जो आगे का जो फोल्ड होता है मोहरी, तो उसके बाद इसको इस तरह से निशान को सीधा कर लेंगे। तो यहाँ से 1 इंच लेके इस निशान को सीधा कर लिए हैं। उसके बाद यहाँ से लगाएंगे 17.5 इंच पे निशान। इस निशान को भी इस तरह से सीधा कर लेंगे। उसके बाद मोहरी का निशान लगाएंगे। तो मोहरी हमारा 9 इंच है, तो 9 का चौथाई हिस्सा 4.5 इंच। तो यहाँ पे 4.5 इंच के निशान लगाएंगे इस तरह से, और इसमें भी इस तरह से 2 इंच मार्जिन ले लेंगे। यहाँ से 3 इंच पे आर्म होल डाउन करेंगे। यहाँ से 8.5 इंच पे निशान लगाएंगे और 2 इंच मार्जिन रखेंगे। उसके बाद इस तरह से निशान को इस निशान से मिला देंगे। तो ये मार्जिन वाला निशान है, इसको मार्जिन वाले निशान से मिलाएंगे इस तरह से। उसके बाद यहाँ से गोलाई देंगे। तो यहाँ पे ये स्लीव्स की निशान कंप्लीट हो गया है। अब इसकी कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पे स्लीव्स कटिंग हो गई है। इतना कपड़ा कम है, इसमें हमको जोड़ लगाना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ सेंटर पे कट लगाएंगे इस तरह से। यहाँ वाले जहाँ से मोड़ेंगे उस सेंटर पे इस तरह से कट लगाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आर्म होल की जो गहराई है उसको इस तरह से छांट लेंगे यहाँ से। तो यहाँ पर स्लीव्स की कटिंग कंप्लीट हो गई है। तो फ्रेंड मेरा आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे ये देखिए स्लीव्स की कटिंग हो गई, ये बैक पार्ट और ये फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई। I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो लाइक करिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.